Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. So guys, start कर रहे हैं हम लोग फिजिक्स का चैप्टर नंबर थ्री। क्यों भाई, चैप्टर थ्री है ना? ऑफिशियली चैप्टर नंबर फोर है, but actually chapter number one physical world हट चुका है, तो इसको हम चैप्टर नंबर थ्री बोल सकते हैं। वैसे बुक में कौन सा चैप्टर नंबर फोर है ना? तो इसमें हम डिस्कस करने वाले हैं बच्चों chapter motion in a plane. इसके पहले हमने जो चैप्टर डिस्कस किया था वो था chapter number three, motion in a line. Motion in a line. बच्चों मोशन इन अ लाइन में खास बात ये थी कि वहाँ पर हमने केवल वन डायमेंशन मोशन डिस्कस किया था, मतलब केवल एक ही डायरेक्शन में मोशन जो होता था, यस और नो, मतलब एक ही एक्सिस के लॉन्ग, आइदर एक्स एक्सिस के लॉन्ग या वाई एक्सिस के लॉन्ग, ठीक है ना।
Y
और यहाँ पर अब हमको इस चैप्टर में motion in a plane study करना है। तो प्लेन यदि मैं आपके सामने बना रहा हूँ, ये देखिए एक प्लेन है। अब इस प्लेन में दो एक्सेस हुआ करते हैं, एक एक्स एक्सिस और एक वाई एक्सिस मान लीजिए, है ना। जैसे कि मान लीजिए आप किसी सर्कुलर पाथ में घूम रहे हैं तो आप दो डिस्टेंस कवर किया करते हैं, कुछ एक्स में ट्रेवल करते हैं और कुछ वाई में ट्रेवल करते हैं, करते हैं कि नहीं करते हैं? तो इसको मैं मोशन इन अ प्लेन कहता हूँ, है ना। तो बच्चों हम मोशन इन अ प्लेन पढ़ने जा रहे हैं, ओके, टू डायमेंशनल मोशन पढ़ने जा रहे हैं, मोशन इन टू डायमेंशन पढ़ने जा रहे हैं। और इसमें सबसे पहले इसको, इसको समझने के लिए हमें ज़रूरत पड़ेगी वेक्टर की। किसकी ज़रूरत पड़ेगी?
vector
वेक्टर की। तो बच्चों फिजिकल क्वांटिटी मैंने आपको बताई थी कि फिजिकल क्वांटिटी क्या होती है। Any anything that can be measured is called quantity, है ना। ऐसी कोई भी चीज़ जिसको मेजर किया जा सकता है वो क्वांटिटी होती है। फिजिक्स के अंदर आने वाली क्वांटिटी को हम, जो चीज़ें फिजिक्स के अंदर मेजर की जा सकती है उनको हम क्या बोलते हैं? फिजिकल क्वांटिटी, ठीक है ना। तो फिजिकल क्वांटिटी की यदि हम बात करें तो फिजिकल क्वांटिटी के हम टाइप की बात करते हैं यहाँ पे। Physical quantity on the basis of direction दो प्रकार की होती हैं, एक होती है स्केलर और सेकेंड क्या होती है बेटा? वेक्टर, ठीक है ना। एक होती है स्केलर, सेकेंड होती है वेक्टर। स्केलर क्वांटिटी क्या होती है? ऐसी क्वांटिटी जिनको एक्सप्रेस करने के लिए, कंप्लीटली एक्सप्रेस करने के लिए हमको डायरेक्शन के सेंस की जरूरत नहीं होती, डायरेक्शन के सेंस की जरूरत नहीं होती। जैसे मैंने कहा टाइम, तो टाइम बताने के लिए कोई डायरेक्शन के सेंस की ज़रूरत नहीं है। जैसे मैंने कहा टेम्परेचर, तो टेम्परेचर एक्सप्लेन करने के लिए किसी डायरेक्शन के सेंस की ज़रूरत नहीं है। तो टाइम हो गया, टेम्परेचर हो गया, हीट हो गई, ये जो क्वांटिटीज़ हैं इनको एक्सप्रेस करने के लिए डायरेक्शन के सेंस की ज़रूरत नहीं है। These quantities are called scalar quantity. On the other hand कुछ ऐसी क्वांटिटी हैं जिनके लिए आपको दोनों चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, एक मैग्नीट्यूड And second is called direction, है ना। इन सब में स्केलर क्वांटिटी में केवल मैग्नीट्यूड काफी है। जैसे टाइम कितना है, बोले छः बजा है, तो छः is a mathematical data that is called magnitude. But कुछ क्वांटिटी में आपको वेक्टर में मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन की भी जरूरत पड़ती है। ओके, मैग्नीट्यूड अकेला काफ़ी नहीं है, इसके साथ साथ आपको डायरेक्शन की भी जरूरत पड़ेगी। जैसे एग्जाम्पल आपने कहा फोर्स लगाया, ओके, मैंने कहा फोर्स यानी कि आपने घूंसा मारा, तो पहली चीज़ है कितने का मारा, मतलब कितने न्यूटन, यानी फाइव न्यूटन, सिक्स न्यूटन, दस newton. So this is related to the magnitude. And दूसरी चीज कहाँ मारा, कहाँ मारा, ओके, मतलब डायरेक्शन भी आपको देनी पड़ेगी। तो दोनों चीज़ें आपको देनी पड़ेंगी। तो जिसमें दोनों चीज़ की डिमांड होती है उसको हम क्या बोलते हैं, वेक्टर क्वांटिटी। क्लियर हो गया? सो, ऐसी क्वांटिटी जिसमें direction as well as magnitude या magnitude as well as direction की नीड होती है उसको हम क्या बोलते हैं, वेक्टर क्वांटिटी। ओके बेटा, समझ में आ गया? So there are two type of quantity, one is scalar and second is vector. तो बच्चों इस चैप्टर में केवल हमें वेक्टर क्वांटिटी के साथ डील करना है कि वेक्टर क्वांटिटीज कैसे होती हैं। <coughs> ओके, इन वेक्टर क्वांटिटीज पर ऑपरेशन क्या हुआ करते हैं।
Yes.
तो बच्चों वेक्टर क्वांटिटीज स्केलर क्या होते हैं, जस्ट नंबर, जैसे दो और दो चार, दो और दो चार। मगर वेक्टर में आप दो और दो चार नहीं कर सकते हो। जैसे मैं एग्जांपल में कहूं कि अगर आपके पास दो न्यूटन का फोर्स है और दो न्यूटन के फोर्स को अगर आप ऐड कर रहे हो तो क्या आंसर फोर न्यूटन आएगा? बिल्कुल नहीं, है ना बेटा। वेक्टर एक अलग ही दुनिया पे चलता है। वेक्टर को ऐड करने का, वेक्टर को सब्ट्रैक्ट करने का एक, एक अलग ही सिस्टम होता है। उसके लिए हमें पढ़ना पड़ेगा बेटा वेक्टर एल्जेब्रा। क्या पढ़ना पड़ेगा?
Vector
Vector algebra. And believe me बच्चों, ये जो टॉपिक है ना, ये पूरे आपके फिजिक्स की जान है, फिजिक्स की जान है। क्योंकि आने वाली जितनी भी क्वांटिटी है ना बच्चों, आपको जितनी भी क्वांटिटी अभी टकराएँगी आपके आने वाले टाइम में, वो सबकी सब क्या होंगी? वेक्टर। क्या होंगी? वेक्टर। अभी तो आपने चलो डिस्प्लेसमेंट देख लिया, थोड़ा बहुत देखा, उतना ज़्यादा अपन लोगों ने बड़ा एप्लीकेशन नहीं किया वेक्टर का, बट अब ये समझ लो कि इसको पढ़ने के बाद आपको वेक्टर का अच्छा खासा एप्लीकेशन भी आना चाहिए, समझ में ना। तो चलिए आइए देखते हैं, स्टार्ट करते हैं। Those physical quantities which required magnitude as well as direction for their complete representation, जिनको कंप्लीटली रिप्रेजेंटेशन के लिए किसकी किसकी मैग्नीट्यूड के साथ साथ किसकी जरूरत होती है, डायरेक्शन की, that quantities are called vector. Vector can be divided into two types. Vector की टाइप को हम बाद में डिस्कस करेंगे, पहले मैं आपको बता दूँगा कि वेक्टर की जो मैथ्स होती है, वेक्टर जो ऑपरेट होता है, वेक्टर के जो ऑपरेशन होते हैं, ओके, वेक्टर के ऑपरेशन मतलब vector addition, vector multiplication, vector, uh, subtraction, ये एक विशेष प्रकार के एल्जेब्रा को फॉलो करते हैं, इसे बोलते हैं हम लोग वेक्टर एल्जेब्रा। क्या बोलते हैं?
vector
Vector algebra. तो इस चैप्टर में हमें लॉ ऑफ वेक्टर एल्जेब्रा भी पढ़ना पड़ेगा। क्या पढ़ना पड़ेगा? लॉ ऑफ वेक्टर एल्जेब्रा, कि वेक्टर पे एल्जेब्रा कैसे अप्लाई की जाती है, इसको भी हमको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है ना। तो वेक्टर एडिशन सिंपल एडिशन नहीं होता है। अभी तक आप लोग जो एडिशन पढ़ते आए हो वो कौन सा एडिशन था? Simple algebraic addition. कौन सा एडिशन?
सिंपल एल्जेब्रिक एडिशन। अब ये एल्जेब्रिक एडिशन नहीं है, ये वेक्टर एल्जेब्रा का अलग टाइप का एडिशन होगा। चलिए अब जानते हैं फिलहाल type of vector. Type of vector, vector can be divided into two types. Vector can be divided into two types. सबसे पहला होता है पोलर वेक्टर। कौन सा वेक्टर होता है? Polar vector. पोलर वेक्टर मतलब जो ऑर्डिनरी वेक्टर की आप बात करते हो, जिसमें एक स्टार्टिंग पॉइंट होता है, है ना, या पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन होता है, उसको आप बोलते हो पोलर वेक्टर। जैसे फॉर एग्जांपल मैं यदि बात करूँ कि आपके पास ये कोई ब्लॉक है, ये कोई क्या है, ब्लॉक है, और आप इस पर फोर्स लगा रहे हो। क्या लगा रहे हो? फोर्स। तो बेटा फोर्स या तो पुश होगा या तो पुल होगा। अगर पुश होगा तो आप इसको सेंटर को टारगेट करते हुए पुश करोगे, बोलो करोगे कि नहीं करोगे?
Yes sir.
पुश करोगे। और अगर पुल करोगे तो इसके सेंटर से लेकर के इधर की तरफ पुल करोगे या किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में पुल करोगे। बोलो करोगे कि पुल की नहीं करोगे, है ना? तो मतलब अगर आप किसी एक फिक्स पॉइंट पर एप्लीकेशन करते हो तो जो वेक्टर जनरेट होता है उसको बोलते हैं हम लोग पोलर वेक्टर। क्या बोलते हैं बेटा?
Polar vector.
पोलर वेक्टर। समझ गए ना? तो जैसे डिस्प्लेसमेंट होता है तो डिस्प्लेसमेंट भी एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक होता है, यस और नो? तो डिस्प्लेसमेंट के लिए आप किसी एक पॉइंट पर एप्लीकेशन लगाते होगे फोर्स का, तो ये भी क्या है, पोलर वेक्टर है। आइए डेफिनेशन पढ़ लेते हैं polar vector. Those are these are those vector which have a starting point और ए पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन और ए पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन, जिसमें एक स्टार्टिंग पॉइंट होता है या पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन होता है, उसको हम बोलते हैं क्या, पोलर वेक्टर।
Application.
क्या बोलते हैं?
Polar vector.
Polar vector. Example force, example force. अब सेकेंड टाइप ऑफ वेक्टर आता है बेटा axial vector. Second type of vector आता है एक्सियल वेक्टर।
Axial.
चलिए बेटा जैसे मैं बोलूं आपसे कि अर्थ घूम रही है, अर्थ क्या हो रही है, घूम रही है, अर्थ अपने एक्सेस पर घूम रही है, बताइए ये सुनो। अब मैं बोलूं ये बताइए कि स्टार्टिंग पॉइंट क्या है, क्या बता पाएँगे स्टार्टिंग पॉइंट कहाँ है? बता सकते हैं?
No sir.
नहीं बता सकते हैं। ऐसे कोई भी साइकिल का व्हील रोटेट कर रहा है, आप देख रहे हैं कि व्हील रोटेट कर रहा है, क्या आप बता पाएँगे कि स्टार्टिंग पॉइंट कहाँ है? नहीं बता पाएँगे, है ना? आप स्टार्टिंग पॉइंट नहीं बता पाएँगे। तो ये बेटा जब ये चीजें जो रोटेशन इफेक्ट जहाँ पे होता है, तो रोटेशन के कारण, रोटेशन की डायरेक्शन पता कहाँ होती है? रोटेशन के कारण जो डायरेक्शन मिलती है बेटा वो एक्सेस के परपेंडिकुलर होती है, मतलब उस प्लेन के, रोटेशनल प्लेन के परपेंडिकुलर, रोटेशनल प्लेन के परपेंडिकुलर, रोटेशनल प्लेन के परपेंडिकुलर।
Perpendicular.
समझ में आया? जैसे मान लो इस डायरेक्शन में कोई चीज घूम रही है, ये अब स्टार्टिंग तो नहीं पता, बट ये पता है कि हाँ इस डायरेक्शन में घूम रही है, यस और नो, क्लियर है ना?
Yes. Yes.
तो ये क्या है, एंटी क्लॉकवाइज। क्या है बेटा ये?
Anti-clock.
एंटी क्लॉकवाइज, यस और नो? ध्यान से दिख रहा है ना, ये कौन सा क्लॉकवाइज है, ये एंटी क्लॉकवाइज दिख रहा है ना? तो अब एंटी क्लॉकवाइज है बेटा, तो इसका जो रोटेशनल इफेक्ट जनरेट होगा, इसका जो वेक्टर होगा, वो आप राइट हैंड थंब रूल से निकालेंगे। किस रूल से निकालेंगे? राइट हैंड थंब रूल से। तो ये देखिए अपनी उंगलियों को एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मोड़िए और ये देखिए अंगूठे की तरफ जो वेक्टर जनरेट हो रहा है ये कहलाएगा एक्सियल वेक्टर। क्या कहलाएगा?
क्योंकि ये इसका एक्सल है। क्या है ये? एक्सल या एक्सिस, है ना? तो एक्सिस की डायरेक्शन में जाने वाले वेक्टर को हम क्या बोलते हैं? एक्सियल Vector.
Vector.
तो क्या कहाँ पर होता है? यहाँ जहाँ पे रोटेशनल इफेक्ट होता है। क्या होता है जहाँ पे?
Rotational.
यस और नो, है ना?
Yes sir.
तो जब भी आप पेचकस को घुमाएँगे, पेचकस को घुमाएँगे, है ना, तो पेचकस को जब आप एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमाते हो तो पेचकस कहाँ जाता है? आगे। क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमाते कहाँ था पेचकस? नीचे। स्क्रू ड्राइवर, पेचकस मतलब, है ना। तो चलिए एक्सियल वेक्टर की definition, these are those vector which represent rotational effect, rotational effect and act along axis of the rotation accordance with the right hand screw rule, right hand screw rule. समझ में आया? ये राइट हैंड स्क्रू रूल के अकॉर्डिंगली काम करते हैं, राइट हैंड स्क्रू रूल के अकॉर्डिंगली काम करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको बताऊँ एंगुलर डिस्प्लेसमेंट, क्या बताऊँ?
Angular.
Angular displacement. आपने एंगुलर डिस्प्लेसमेंट का नाम तो सुना होगा, मैंने सुनाया भी आपको। ये देखिए, मान लीजिए कि ये कोई एंगल बना रहा है, क्वांटिटी यहाँ से चला है, बोलो ये सुनो, और यहाँ तक आ गया। ये देखो, अब एंगल कितना जनरेट होगा बेटा? ये एंगल जनरेट होगा, this is called delta theta, this is called delta theta.
Delta theta.
अब देखिए इस एंगुलर डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन कहाँ होगी? यही तरीका है, अंगूठा लीजिए अपना, सॉरी उंगली लीजिए, उंगली से किसी डायरेक्शन में कर्ल कर दीजिए, उंगलियों को इस डायरेक्शन में क्या कर दीजिए? कर्ल कर लीजिए। ये देखिए आपका उंगली कहाँ आ रहा है? अंगूठा बाहर आ रहा है, कहाँ आ रहा है?
Yes sir. बाहर।
बाहर आ रहा है। तो इसकी जो डायरेक्शन बनेगी आपकी डेल्टा थीटा की, कहाँ बनेगी? बाहर की तरफ। कहाँ बनेगी?
बाहर।
बोलिए समझ में आया कि नहीं आया?
Yes sir.
कहाँ बनेगी? बाहर की तरफ, अंगूठा बाहर की ओर आ रहा है। समझ में आया ना? क्लियर है? अब यदि आप इसको अपने प्लेन में ले लो, इस प्लेन में, ये देखो ये प्लेन में, ठीक है ना, ये अपना टेबल का प्लेन है या कागज का प्लेन है जिस पे आप कागज में डायग्राम बनाते हो, है ना।
Yes sir. Yes
तो ये देखिए अगर आपका एंगल देखो कहाँ से मूव होकर के, यहाँ से मूव होकर के ये चला गया, ये देखिए इस तरीके से, यस और no, this is delta theta.
yes sir.
अब देखिए क्या होगा, ये तो कहाँ जाएगा डायरेक्शन इसका? ऊपर की ओर। कहाँ जाएगा?
ऊपर।
ऊपर की ओर, यस और no.
Yes sir.
So this is the delta theta का वेक्टर ऊपर की ओर बनेगा, समझ गए ना। So this is called axial vector. क्या बनेगा ये?
Excellent.
Axial vector. Now omega is equal to angular velocity equal to angular displacement upon angular time. तो अगर ये वेक्टर है तो ये भी क्या होगा? वेक्टर होगा। तो यही डायरेक्शन किसकी होगी? ओमेगा की। किसकी डायरेक्शन होगी?
Omega.
ओमेगा की। जो एक्सियल वेक्टर जाएगा वो इसी डायरेक्शन में जाएगा, ओमेगा इसी डायरेक्शन में जाएगा। आई बात समझ में ना? तो एंगुलर वेलोसिटी हो गया, टॉर्क हो गया, एंगुलर मोमेंटम हो गए, है ना।
Yes.
ये जो कुछ क्वांटिटी है ये क्या है? वेक्टर क्वांटिटी। कैसी क्वांटिटी है? वेक्टर क्वांटिटी। मगर इनके जो वेक्टर्स होते हैं सीधे एक्सिस में जाते हैं। किसमें जाते हैं? एक्सिस में, रोटेशनल एक्सिस में। यस और नो?
Yes.
है ना। देखो आप कभी आ, किसी बॉटल की ढक्कन को खोलो, अब वो ढक्कन को खोलो, देखो ढक्कन ऊपर उठती दिखाई देगी, दिखाई देगी कि नहीं दिखाई देगी? ये देखिए, ये आप बॉटल की ढक्कन को खोल रहे हैं और ढक्कन कहाँ जाती दिखाई दे रही है? ऊपर की ओर। मतलब रोटेशन के हिसाब से इसका जो मोमेंट होता है वो इसके एक्सिस की तरफ होता है।
Yes sir.
समझ गए ना? बॉटल को बंद करोगे तो कहाँ जाएगी डायरेक्शन? नीचे की तरफ। यस और नो? क्योंकि जब आप बंद करते हैं तो देखिए डायरेक्शन यूँ होती है, बंद ऐसे होता है ना, ऐसे।
Yes sir.
तो देखिए अंगूठा कहाँ गया? नीचे। और जब खोलते हैं तो यूँ खोलते हैं ऐसे, यस और नो? तो कहाँ जाता है?
Yes
ऊपर। क्लियर हो गया बच्चों? तो ये हो गई एक्सियल वेक्टर।
yes
अब बात करते हैं स्केलर। स्केलर तो आप लोग सब लोग जानते हो।
yes
Those physical quantities which require only magnitude but no direction for the complete representation is called scalar. Example, distance, speed, work, mass, density, etc. The example of scalar. Scalar can be added, subtracted, multiplied by, divide using simple algebraic law जो आज तक हम लोग पढ़ते आए हैं।
L yes sir.
यस और नो?
Yes
क्लियर हो गया? अब नाउ टेंसर की बात करते हैं। किसकी बात करते हैं?
ten
टेंसर की। अब टेंसर को समझाने के लिए पहले मैं आपको एग्जांपल दे देता हूं, तब आपको टेंसर समझ में आएगा। बेटा बलून होता है, बलून में जब आप हवा भरते हो तो बलून में हर पॉइंट पर, बलून में मैंने यहां से हवा भरी, बोलो ये सुनो, तो balloon pressure is equal to होता है force upon area, force upon area.
yes sir. Area
बेटा फोर्स की डायरेक्शन तो चलो force is a vector quantity, force is a vector quantity, but अंदर जा करके आपको पता होगा कि हर पॉइंट पर बलून की डायरेक्शन कैसी होती है? परपेंडिकुलर। कैसी होती है?
perpendicular
परपेंडिकुलर। यस और नो?
yes yes sir.
क्लियर ना? हाँ, इस देख रहे तो हर पॉइंट पर डायरेक्शन क्या है? अलग अलग है। हर पॉइंट पर क्या क्या है डायरेक्शन?
अलग अलग
अलग अलग है कि नहीं है? ये सुनो, तो हर पॉइंट पर जो डायरेक्शन हो रही है अलग अलग हो रही है, मतलब फोर्स किसी फिक्स डायरेक्शन में एक्ट नहीं कर रहा है।
yes sir.
तो प्रेशर यहां पर कैसी क्वांटिटी कहलाएगी? टेंसर। क्या कहलाएगी?
Ten sir.
समझ में आ गया? तो हालांकि पूछा नहीं जाएगा, ये बहुत डिटेल की बात मैंने बता दी है। टेंसर क्वांटिटी जिसमें डायरेक्शन हर पॉइंट पर अलग अलग। Tensors are the physical quantities which have different values in different directions at the same point.
Yes sir.
ठीक है ना? Different values in different direction, मतलब अलग अलग डायरेक्शन में डिफरेंट वैल्यूज हुआ करती हैं। समझ गए ना? At the same point. Example, moment of inertia, radius, modulus of radius of gyration, modulus of elasticity, pressure. अभी आपके काम की मैंने क्या बात बताई? प्रेशर।
Sir.
प्रेशर आपने देखा हर पॉइंट पर डायरेक्शन क्या है? अलग अलग है। सो इसको हमने क्या कंसिडर कर लिया? एज अ टेंसर क्वांटिटी। कैसी क्वांटिटी?
Ten
टेंसर क्वांटिटी। ठीक है ना? ये सो नो? हाँ, देखिए magnitude of tensor is not unique. याद रखना कि टेंसर क्वांटिटी का जो मैग्नीट्यूड होता है वो हर जगह बराबर नहीं होता, हर जगह बराबर नहीं होता। अब क्यों नहीं होता मैं आपको बता दूं। ये देखिए जो बैलून है, बैलून में इस पॉइंट पर प्रेशर सबसे कम होता है। क्या होता है प्रेशर?
कम यस
सबसे कम। और नीचे जाने पर प्रेशर बढ़ता जाता है। नीचे जाने पर प्रेशर क्या होता है?
बढ़ते
बढ़ता जाता है। तो मतलब हर पॉइंट का प्रेशर क्या होता है? अलग अलग होता है।
yes sir.
क्लियर है ना?
बन जाएगा?
Yes sir.
भाई आपने अगर किसी कंटेनर में डिब्बे में पानी रख दिया है तो नीचे जो प्रेशर होगा वो क्या होगा? सबसे ज़्यादा। और ऊपर का प्रेशर क्या होगा? कम। ये सुनो अगर आप दो होल कर देते हैं, एक होल यहाँ कर दो और एक होल यहाँ कर दो, तो आपने देखा होगा यहाँ का पानी दूर तक जाएगा और यहाँ का पानी पास तक आएगा।
Yes sir.
ये सुनो क्योंकि इस पॉइंट का प्रेशर ज़्यादा है और इस पॉइंट का प्रेशर आई बात समझ में?
Come. Yes sir.
तो बेटा इसको अपन ने बोल दिया टेंसर। क्या बोल दिया इसको? टेंसर। चलिए अब बात करते हैं डिफरेंट टाइप ऑफ वेक्टर। सबसे पहली बात है इक्वल वेक्टर। तो इक्वल वेक्टर मतलब ऐसे वेक्टर जिनका डायरेक्शन भी सेम हो और जिनकी मैग्नीट्यूड भी सेम हो, ऐसे वेक्टर को बोलते हैं इक्वल वेक्टर। देखिए यहाँ दोनों वेक्टर की डायरेक्शन भी सेम है और मैग्नीट्यूड मतलब इनका लेंथ। देखो ए से लेके बी इसको मान लो, यस और नो, और इसको मान लो सी से लेके डी।
Yes sir.
आप दोनों वेक्टर की लेंथ देखो, दोनों बिल्कुल क्या दी, सेम दी है। तो आप क्या कह सकते हो कि vector A B is equal to vector C D. Okay, तो दोनों की डायरेक्शन भी सेम है और दोनों के मैग्नीट्यूड भी सेम है, मतलब ए बी का magnitude equal to C D का मैग्नीट्यूड। समझ में आ गया ना, क्लियर है ना?
Yes. Yes.
तो यदि दो कार चल रही हैं एक ही रास्ते में, दोनों पैरेलल एक ही रास्ते में चल रही हैं, बिल्कुल सेम है, यस और नो, तो उनके जो दोनों के डिस्प्लेसमेंट वेक्टर एक का एस वन है एक का एस टू है, so you can say S one vector equal to S two vector, कह सकते हो ना, दोनों इक्वल हैं, दोनों क्या हैं, इक्वल वेक्टर।
S two
तो बेटा एक कंसेप्ट आ गया समझ में कि equal vector are always parallel, equal vector are always Parallel, क्योंकि इक्वल वेक्टर हमेशा क्या होंगे, पैरेलल होंगे।
parallel.
बोलो क्लियर है ना? चलिए निगेटिव वेक्टर की बात करते हैं बेटा। सेकंड पॉइंट है निगेटिव वेक्टर, क्लियर है?
Yes sir.
So two vector of equal magnitude but opposite direction. देखो बेटा एक वेक्टर जो है यहां से यहां जा रहा है, ए से लेके B, first vector is A to B, yes और no, and second vector जो जनरेट हो रहा है बी से लेके ए आ रहा है, बी से लेके ए आ रहा है, तो ए और बी दोनों एक ए बी वेक्टर है, बोलो यस और नो, और दूसरा कौन सा है, B A vector, yes और नो। तो ए बी और बी ए दोनों इक्वल मैग्नीट्यूड के हैं, यस और no, but direction wise क्या है दोनों अपोजिट, तो ये क्या कहलाएंगे अपने निगेटिव वेक्टर, क्या कहलाएंगे, निगेटिव वेक्टर। और आप क्या लिख सकते हो, आप लिख सकते हो कि B A vector is the negative of A B vector. ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है भाई साहब, निगेटिव वेक्टर में याद रखना कि B A vector is the negative of A B vector. याद आया?
Yes.
जब याद करो मैं रिलेटिव वेलोसिटी पढ़ाता था तो इसको मैं क्या बोलता था, we vector, क्या बोलता था? और अगर सेम वेलोसिटी बॉडी की चल रही है अपोजिट डायरेक्शन में तो this is called minus V, this is called minus V.
U
Magnitude same है मगर डायरेक्शन के अपोजिट सेंस के लिए क्या लग जाता है, माइनस we. Clear हुआ कि नहीं हुआ?
Yes sir.
बन जाएगा ना?
Yes.
So this is called negative vector, this is called.
Negative.
Now zero vector और नल वेक्टर, ज़ीरो वेक्टर और Null vector, ऐसा वेक्टर जो खुद से शुरू होकर के वहीं पर खत्म हो जाए।
Null.
मतलब यदि मैं कहूँ आपसे, थोड़ा सा एक प्रैक्टिकली बात करूँ तो ये देखिए ये वेक्टर है ए बी, थोड़ा सा डिस्प्लेसमेंट तो है ना, इसको और छोटा करो, इसको और छोटा करो, इसको और छोटा कर दो, तो जहाँ पर ए है वहीं पर बी है, मतलब ए पे शुरू और ए पे खत्म।
Yes sir.
बोलो यस और no. A A vector, this is called zero vector, this is called.
Zero.
अब देखिए इसकी तो डायरेक्शन पता थी, मगर जीरो वेक्टर की डायरेक्शन कभी डिफाइन की जा नहीं सकती है, तो इसकी डायरेक्शन को हम बोलते हैं आर्बिट्रेरी।
नहीं.
क्या बोलते हैं?
Arbitrary.
Arbitrary direction, मतलब जो मानना हो मान लो, इसकी कोई फिक्स डायरेक्शन नहीं मिलेगी। समझ में आ गया? So what is zero vector? A vector whose having magnitude is zero is known as zero vector. Its direction is what? Not defined. Its direction is not defined. Yes और no? And it is denoted by zero vector. It is denoted by zero vector.
Zero.
समझ में आया? इसको हम जीरो वेक्टर से डिनोट करते हैं।
Yes sir.
क्लियर हो गया?
Yes sir.
Yes. अगर आपको मैं बोलूं कि कोई वेक्टर वहीं से स्टार्ट हो गया वहीं खत्म हो गया, A A vector, you can say A A या बी बी वेक्टर, सो इसको हम क्या बोल सकते हैं? जीरो वेक्टर। क्या कहेंगे?
Zero.
Zero vector. Done, clear हो गया? Yes. Velocity of a stationary object, किसी रुके हुए बॉडी की वेलोसिटी कितनी होगी? Zero vector. अब वो चल तो रही नहीं है, हाँ या ना, चल नहीं रहा तो उसका मैग्नीट्यूड कितना है?
Yes sir.
Zero.
Zero.
Acceleration of an object moving with a uniform velocity, अगर कोई बॉडी यूनिफॉर्म वेलोसिटी से मूव कर रही है और उसका एक्सेलरेशन मैं पूछूँगा तो क्या होगा? Zero.
Zero.
Yes और no? Resultant of two equal and opposite vector, अगर आपके पास दो वेक्टर हैं, suppose this is vector A and another one is minus vector A, दोनों का ऐड किया, आंसर कितना आएगा? Zero vector. Yes और नो?
Yes sir.
तो दो वेक्टर क्वांटिटी को जोड़ करके आंसर जीरो नहीं आता है, जीरो वेक्टर आता है।
Yes sir.
अगर वो इक्वल अपोजिट है तो उनका आंसर कितना आएगा? जीरो वेक्टर। समझ में आया?
Yes sir.
Clear हुआ?
Yes.
तो vector A plus minus vector A answer क्या बोलोगे?
Zero eight.
Zero vector, बिल्कुल सही। Now unit vector की बात करते हैं। किसकी बात करते हैं?
Unit.
Unit vector, ठीक है ना। हाँ, यूनिट वेक्टर एक ऐसा वेक्टर है जो कि डायरेक्शन देता है। क्या देता है?
Direct.
Direction. जैसे आपसे कोई पूछता है रास्ते में कि भाई साहब मुझे सिविल लाइन जाना है, रास्ता बता दो, तो आप हाथ उठा के बोल देते हो ऐसे चले जाओ, चले जाओ ना।
Yes sir.
ये तो नहीं कि उसको हाथ पकड़ के छोड़ के आते हो पूरा, है ना। तो देखिए मान लीजिए आपके पास एक कंप्लीट वेक्टर है, ये है ए और ये है बी, हाँ है ना। ये कंप्लीट वेक्टर का नाम क्या है? ए बी। क्या नाम है?
A
A B. मान लो ये कितने मीटर का है? 100 मीटर का है। कितने मीटर का है?
Come.
तो 100 मीटर में कहीं ना कहीं तो एक मीटर होगा ना कि नहीं होगा?
Yes sir.
तो एक metre is called one unit, एक मीटर is called.
One unit.
तो गिवन वेक्टर की डायरेक्शन में, गिवन वेक्टर की डायरेक्शन में यूनिट मैग्नीट्यूड का वेक्टर, कितने मैग्नीट्यूड का?
Unit.
Unit. सो बेटा ये ए बी है, ए बी कंप्लीट वेक्टर है, और ए बी की डायरेक्शन में वन यूनिट का वेक्टर, कितने यूनिट का?
Yes. One unit.
One unit का। भले ये 100 यूनिट का है तो इसकी डायरेक्शन में वन यूनिट का। So this will be called A B cap. क्या कहलाएगा बेटा? A B Cap.
Cap.
या सिंपल यदि इसको वेक्टर ए ले रहे हो आप, ओके, हम लोग क्या करते हैं, सिंगल लेटर में वेक्टर को देते हैं, भले ए बी है बट इसको हम क्या लिखते हैं, वेक्टर ए। क्या लिखते हैं, वेक्टर ए। तो वेक्टर ए की डायरेक्शन में यूनिट मैग्नीट्यूड का vector, the vector of unit magnitude in the direction of a given vector is called unit vector. Okay, so आप एक बात मुझे बताओ कि अगर आप वेक्टर ए को पूरे में फोल्ड कर दो, ए कैप को, ए कैप को कितने में, पूरे में फोल्ड कर दो, तो पूरा वेक्टर कंप्लीट हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा?
Yes sir.
So you can say कि अगर वेक्टर ए को मैं पूरे में फोल्ड कर दूं, मतलब मल्टीप्लाई कर दूं with mod A, with mod A क्या है, लेंथ है, मॉड ए क्या है, Length है, तो vector A multiply by mod A will result you complete vector, yes और no?
Module. Length. Yes.
So A cap equals to vector A upon magnitude of vector A, yes और नो?
Yes sir.
Clear हुआ कि नहीं हुआ? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर्मूला बेटा, किसी का यूनिट वेक्टर इक्वल्स टू वो वेक्टर डिवाइडेड बाई उसका मैग्नीट्यूड। आ गया समझ में ना? ये फिर से एक्सप्लेन करूं क्या?
Yes sir.
फिर से देख लेते हैं इसको एक बार। भाई देखिए आपके पास में कंप्लीट वेक्टर ए बी था, बोलो यस और नो, और आपको क्या निकालना था, ए बी का यूनिट वेक्टर। तो मैं कह सकता हूं कि A B cap unit vector के साथ अगर आप पूरे लेंथ का मल्टीप्लाई कर दो, यूनिट वेक्टर मतलब वन यूनिट, अब पूरी लेंथ कितनी है बेटा, मॉड ए बी, पूरी लेंथ कितनी है, मॉड ए बी। तो यदि आप मल्टीप्लाई कर देते हो तो आपको कंप्लीट वेक्टर मिल जाएगा कि नहीं मिलेगा?
Yes sir.
बोलो ये सुनो। अगर एक एक कदम करते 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 सौ कदम चले जाओगे तो सौ कदम मतलब पूरा वेक्टर मिलेगा कि नहीं मिलेगा?
Yes.
तो भैया A B cap equals to पूरा वेक्टर अपॉन उसका मैग्नीट्यूड, यस और नो?
Mod. Yes sir.
तो ज़्यादा टेंशन नहीं करनी है आपको, सीधे ये फॉर्मूला लिख लो कॉपी में बेटा, यूनिट वेक्टर का formula A cap equals to vector A upon magnitude of A. Done, vector A upon magnitude of A, okay, vector A upon, so A cap equals to vector A upon magnitude of A.
Yes sir.
ठीक है बेटा,
Yes.
यस, ये है vector A cap, unit vector in the direction of A. A cap means unit vector in the direction of A, मतलब किसी गिवन वेक्टर की डायरेक्शन में unit vector, this is called unit vector in the direction of, of a vector.
A.
बोलो समझ में आ गया?
Yes sir.
Yes. So see, unit vector, a vector having unit magnitude is called unit vector. A unit vector in the direction of vector A is given by A cap equal to vector A upon mod A.
Module.
अच्छा, मॉड ए को ए भी लिखा जाता है क्योंकि जब तक किसी के ऊपर वेक्टर नहीं है मतलब वो मैग्नीट्यूड ही है। क्या है वो?
Nine eight.
मैग्नीट्यूड। समझ में आया? So what you can say, A cap equals to vector A upon magnitude of A.
A.
Yes और no?
Yes.
So a unit vector is a unitless and dimensionless vector represent direction only. Unit vector केवल किसको दिखाता है? डायरेक्शन को। किसको दिखाता है?
Direction.
डायरेक्शन को। जैसे आपने रास्ता बताया, बोले भैया वहां जाना है, तो आपने हाथ उठा दिया, चले जाओ, तो यूनिट वेक्टर क्या बताएगा?
Yes.
डायरेक्शन।
क्या बताएगा?
Direction.
डायरेक्शन। समझ गए ना? और इसका मैग्नीट्यूड कितना होगा? वन।
One.
मैग्नीट्यूड कितना होगा?
One.
वन। देखा ना आपने फॉर्मूले में मैग्नीट्यूड कितना होगा? वन। क्यों होगा मैग्नीट्यूड वन? क्योंकि ये गिवन वेक्टर की डायरेक्शन में वन यूनिट का ही वेक्टर होता है। यस और नो?
Yes sir.
सो मैं कहूँ कोई भी वेक्टर है उसका मैग्नीट्यूड निकालोगे तो आंसर कितना आएगा? वन यूनिट। यस और नो?
Yes sir.
ठीक है ना? और इसीलिए किसी में अगर वन का मल्टीप्लाई करोगे तो वो कोई इंपैक्ट नहीं होता, है ना?
Yes sir.
तो वन यूनिट अगर यूनिट वेक्टर का मल्टीप्लाई कर दोगे तो क्या दे देगा वो? डायरेक्शन। क्या दे देगा?
Direction.
डायरेक्शन। क्लियर हुआ? जैसे मान लो आप पाँच यूनिट चल रहे हो, कितना चल रहे हो?
पाँच
पाँच unit, one two three four five. तो आपने लिखा five A cap, five A cap, मतलब पाँच यूनिट चले हो in the direction of A, in the direction of A.
एक
Yes और नो?
Yes sir.
समझ में आया भाई?
Yes sir.
ए की डायरेक्शन क्या है? ए कैप है। ए की डायरेक्शन क्या है?
एक है
अब ए कैप की डायरेक्शन में आप कितना चल गए? पाँच यूनिट।
पाँच
तो कंप्लीट वेक्टर क्या बन गया? फाइव ए कैप। क्या बन गया?
five
फाइव ए कैप। समझ में आ गया बच्चों?
yes sir.
अब चलिए हम बात करते हैं रेफरेंस यूनिट वेक्टर के बारे में, जिनका हम नाम ऑर्थोगोनल यूनिट वेक्टर भी देते हैं, ठीक है ना? तो इनको हम रेफरेंस यूनिट वेक्टर भी बोलते हैं, इनको हम ऑर्थोगोनल यूनिट वेक्टर भी बोलते हैं। रेफरेंस इसलिए बोलता हूं मैं क्योंकि ये हमारे एक्सेस के अलोंग होते हैं। किसके अलोंग?
Axis के along
एक्सेस के अलोंग। और अभी मैंने आपको बताया है कि जो बच्चों यूनिट वेक्टर होते हैं, यूनिट वेक्टर का मैग्नीट्यूड कितना होता है बेटा? वन। कितना होता है यूनिट वेक्टर का magnitude?
one.
One. So A cap का मैग्नीट्यूड कितना होता है? वन। चलिए अब देखिए, आप जानते हैं कि हमारे रेफरेंस यूनिट वेक्टर होते हैं, ये रेफरेंस एक्सेस होते हैं। एक्स एक्सेस होता है कि नहीं होता है?
Yes.
ये होता है बेटा वाई एक्सेस, और ये बाहर की ओर स्क्रीन फोड़ करके बाहर की ओर क्या होता है बेटा? जेड एक्सेस। यस और नो? तो बेटा अब याद कर लो हमेशा के लिए कि एक्स एक्सेस का जो यूनिट वेक्टर माना गया है that is called I cap. क्या माना गया है?
I cap.
आई कैप। तो एक्स एक्सेस की डायरेक्शन में जो यूनिट वेक्टर है वो क्या है? आई कैप। तो अगर आप एक कदम चलोगे तो कोऑर्डिनेट तो बनेगा one comma zero comma zero, क्योंकि एक्स एक्सेस में वन, वाई में जीरो और जेड में जीरो, बट इसका वेक्टर कितना जनरेट होगा?
Zero.
आई कैप।
I cap.
अगर दो कदम चलोगे तो वेक्टर कितना जनरेट होगा? टू आई कैप।
I cap.
अगर तीन कदम चलोगे तो वेक्टर कितना जनरेट होगा? थ्री आई कैप। और अगर एक्स कदम चलोगे तो वेक्टर कितना जनरेट होगा? एक्स आई कैप।
I cap.
कितना जनरेट होगा?
I
एक्स आई कैप। अगर आप एक्स यूनिट चल चुके हो तो यहाँ पे पॉइंट क्या होगा? X comma zero comma zero.
zero.
Yes और नो?
Yes.
अब चलिए वाई एक्सेस की बात करते हैं। तो अगर वाई एक्सेस में आप यहाँ पर आते हो, एक कदम चलते हो तो वाई एक्सेस का बेटा जो वेक्टर होता है that is called J cap.
J cap.
Yes और नो? तो दो कदम चलोगे तो टू जे कैप, और अगर वाई कदम चलोगे तो ये वेक्टर कितना जनरेट होगा?
Y J cap.
Y J cap. Yes और नो?
Yes.
इसी तरीके से जेड एक्सिस का यूनिट वेक्टर क्या होता है? के कैप। यहाँ पे दो कदम चलोगे टू के कैप, और अगर स्मॉल जेड यदि चलोगे तो कितना आ जाएगा? जेड के कैप। कितना आ जाएगा? जेड के कैप। अब आप समझिए स्पेस में अगर अपने पास कोई पॉइंट पोजीशन पे पहुँच चुके हैं, एक्स एक्सिस में चले हैं एक्स यूनिट, वाई में चले हैं स्मॉल वाई यूनिट, और जेड में बाहर आ चुके हैं। जेड में कहाँ? बाहर। इसको समझिए एक कमरे के जैसा है, ये कमरे के जैसा है। तो आप हवा में यहाँ पे बैठे हुए हैं, ये सुनो, तो हवा में जोड़ करके पोजीशन वेक्टर, इसकी पोजीशन देखिए एक्स में कितना चले हो एक्स, वाई में कितना चले हो वाई, और बाहर कितना आए हो जेड।
Yes sir. Y Z
तो इसकी पोजीशन पॉइंट पी लिख सकते हो X comma Y comma Z, yes और नो।
Z yes sir.
तो अब मैं यदि इसका वेक्टर लिखूं पोजीशन वेक्टर, पोजीशन वेक्टर, तो ओपी वेक्टर बनेगा बेटा, OP vector is equals to X I cap plus Y J cap plus Z K cap. Clear हुआ? ये बन जाएगा क्योंकि एक्स में एक्स एक्सिस चले तो एक्स आई कैप, फिर वाई में चले हो वाई स्मॉल वाई तो वाई जे कैप, और जेड में चले हो स्मॉल जेड तो जेड के कैप। क्लियर हुआ? So this is called OP vector. ठीक है बेटा, अब ओपी का मैग्नीट्यूड मैं आपको निकालना सिखा देता हूं बेटा। ओपी वेक्टर का मैग्नीट्यूड यानी कि मॉड लगा लो या सिंपली इसको ओपी लिख दो, मैग्नीट्यूड ही कहलाएगा। करना क्या बेटा, रूल होता है under root X square plus Y square plus Z square. समझ में आ गया ना? इस तरीके से इसका मैग्नीट्यूड हम निकालते हैं। क्लियर हो गया, बन जाएगा।
Yes sir.
सो ये हमारा इस तरीके से हम इसका मैग्नीट्यूड निकाल लेंगे। तो ये देखिए ऑर्थोगोनल यूनिट वेक्टर्स आ चुका है। The unit vector along the direction of orthogonal axis, direction of orthogonal axis, that is x axis, y axis, z axis is called orthogonal unit vector.
Yes sir.
These are represented by I cap, j cap and k cap. X axis के along का यूनिट वेक्टर आई कैप है, y axis के along j cap है, z axis के along k cap है, और सबके यूनिट वेक्टर का मैग्नीट्यूड कितना होता है? वन। मतलब mod I cap equal to mod j cap equals to mod k cap equals to कितना बच्चे? One. Done.
Yes sir.
Now coinitial vector, so simple, आप एक पॉइंट पर दो फोर्स लगा रहे हो, एक ये है बी है एक फोर्स और एक ए है फोर्स, या सुनो, दोनों सेम पॉइंट पर एक्ट कर रहे हैं। अगर दोनों वेक्टर्स की स्टार्टिंग पॉइंट सेम हो, those vectors are called coinitial vector. ये दो नहीं हजार कितने भी हों उनको क्या बोलते हैं? को इनिशियल वेक्टर। समझ गए ना? उनके स्टार्टिंग पॉइंट क्या हो? Vectors having common initial point, common initial point are called coinitial vector. समझ में आ गया?
Yes sir.
यस। को कोट, अच्छा सारे फोर्स अगर एक ही एंड पॉइंट पे आ रहे हो, ये देखिए सारे के लोग धक्का मार रहे हैं बच्चे को, है ना? ये सुनो, एक पॉइंट है उस पर सारे फोर्स आ रहे हैं। These are called coterminous vector. क्या बोलते हैं इनको?
Four
बोलो क्लियर हुआ? These are called coterminous vector. Collinear vector, collinear vector क्या है? देखो बेटा कोलीनियर वेक्टर का मतलब क्या है, एक रस्सी च-, एक रस्सी लगी हुई है, बोलो हाँ। अब एक रस्सी में एक बंदा इस रस्सी को यहाँ से खींच रहा है, खींच रहा है, बोलो हाँ। रस्सा कसी का खेल है, रस्सी टंगी हुई है खूंटे से, एक बंदा यहाँ से खींच रहा है रस्सी को, बोलो हाँ है ना। कितने का न्यूटन लगा रहा है? 20 न्यूटन का फोर्स लगा रहा है, बड़ा आदमी है, बड़ा बच्चा है। एक जने और यहाँ से आ गया, ये देखो ये बेचारा 5 न्यूटन का फोर्स लगा रहा है ना। तो दोनों की लाइन ऑफ एक्शन सेम है कि अलग अलग है? अरे सेम है भाई लाइन ऑफ एक्शन, हाँ है ना, ये सेम डायरेक्शन में तो लग रहे हैं, यस और नो, क्लियर हुआ? मतलब दोनों वेक्टर एक ही कॉमन एक्शन लाइन पे लग रहे हैं, दो नहीं हजार हों, अगर इनकी सबकी एक्शन लाइन सेम है तो इन वेक्टर को हम क्या बोलेंगे? कोलीनियर वेक्टर। समझ में आया? कोलीनियर वेक्टर। अब कोलीनियर में अगर ये वेक्टर दोनों सेम डायरेक्शन में लगे, आगे ही तरफ लगे, तो इनको हम बोलते हैं इवन वेक्टर। क्या बोलते हैं?
Even yes sir.
इवन वेक्टर। समझ में आया? क्लियर? इवन वेक्टर एक ही डायरेक्शन लगते हैं। और अगर कोई पीछे लग जाए, जैसे ये 20 इधर लगा रहा है और एक जन पीछे लगा रहा है, तो है क्या कोलीनियर? सॉरी इवन नहीं बोलते बेटा, लाइक वेक्टर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? लाइक वेक्टर्स। क्या बोलते हैं? बोलो भाई, लाइक वेक्टर्स।
Like
समझ में आया? जैसे ये देखो 5 का लगाया और ये कितने का लगाया? 20 का। और अगर एक जन 20 आगे की ओर लगाए और एक जन पीछे 5 की ओर लगाए, बोलो ऐसा नो, तो ऐसे वेक्टर बोलो कोलिनियर है कि नहीं है? एक ही तो लाइन पे है ना, तो अभी भी तो कोलिनियर है, मगर कोलिनियर में ये केस क्या कहलाएगा? अनलाइक। क्या कहलाएगा? अनलाइक वेक्टर। समझ में आ गया? सो बेटा collinear vector, vector having equal और अनइक्वल मैग्नीट्यूड, कोई दिक्कत नहीं है। मैग्नीट्यूड से क्या लेन देन, अलोंग द सेम और ए बी पैरेलल लाइन, समझ गए?
yes sir.
Along the same parallel line या along the same line of action, समझ गए ना?
Yes sir.
तो जितने भी वेक्टर होंगे अगर वो कोलिनियर हैं तो वो 100% पैरेलल होंगे। क्या होंगे?
Parallel.
पैरेलल। बोलो यस और नो।
Yes sir.
अब पैरेलल मतलब दो केसेस होंगे, या तो लाइक होंगे या अनलाइक होंगे। क्लियर हो गया?
Yes sir.
क्लियर हो गया?
Yes sir.
हाँ, पैरेलल मतलब कि दोनों एक दूसरे से कांस्टेंट, दोनों की डायरेक्शन सेम होगी या अपोजिट होगी, है ना, but line of action same होगी, लाइन ऑफ एक्शन सेम होगी।
Same.
समझ में आएगी बात? नहीं आई? चलो कोई डाउट है क्या इसमें कोलिनियर वेक्टर में?
ये ये भी कोलिनियर ही वेक्टर है।
हाँ ये कोलिनियर ही है, बट कोलिनियर के दो केस है। अरे बेटा कोलिनियर, कोलिनियर वर्ड क्या कहता है? एक ही लाइन में लगने वाले वेक्टर्स। अब एक ही लाइन में लगने वाले वेक्टर रस्सी ये खींच रहे हैं, या तो दोनों सेम खींच सकते हैं, बोलो हाँ, हाँ या ना। तो कोलिनियर में ये दोनों वेक्टर की लाइन ऑफ एक्शन क्या हो गई? सेम हो गई ना।
Yes sir.
मैग्नीट्यूड जो भी होगा, मान लो ये 10 का है और ये कितने का है? 5 का है, तो इनको अलग अलग भी बना सकते हो, ये 10 और ये कितना? 5। आगे समझ में ना।
Yes sir.
अब दूसरा कोलिनियर में ही दूसरा कौन सा? Unlike vector.
Yes.
तो ये देखो एक लग रहा है इधर और एक लग रहा है इधर, समझ में आया?
Yes sir. Yes sir.
तो दस का बड़ा इधर लगा दो और पाँच का छोटा इधर लगा दो। तो ये दस का इधर और पाँच का इधर। है क्या? कोलिनियर।
Yes.
है क्या?
Collinear.
कोलिनियर, क्योंकि एक ही लाइन ऑफ़ एक्शन पे काम कर रहे हैं। बट एक कोलिनियर वाले में ऊपर वाला क्या था? लाइक, और ये क्या थे?
Like.
अनलाइक।
Unlike.
समझ में आया?
Yes sir.
ठीक है ना?
Yes.
और कोलिनियर में जितने वेक्टर काम करते हैं सबके सब पैरेलल होते हैं। क्या होते हैं सबके सब?
Parallel.
पैरेलल। क्योंकि फिजिक्स कहती है कि एक खूंटा है, इस पे यहाँ पे दस काम कर रहा है, ये पाँच खिंच रहा है, ये चार खिंच रहा है, तो इन सब के इफ़ेक्ट तो एक ही लगेगा ना, खूंटा उठ करके आगे आ जाएगा ना।
Yes sir.
बोले ऐसा नो, तो इनको आप एक साथ ही बना सकते हो एक ही लाइन में, दस इधर, पाँच इधर और चार इधर। समझ गए ना?
Yes.
मतलब पैरेलल वेक्टर को मर्ज कर सकते हो, पैरेलल वेक्टर को मर्ज कर सकते हो और सारे मर्ज वेक्टर को पैरेललाइज भी कर सकते हो।
My. Yes sir.
मतलब पैरेलल है तो मर्ज कर लो और मर्ज है तो पैरेललाइज कर लो। समझ गए?
Yes sir.
<coughs> समझ में आया कि नहीं आया?
Yes sir.
कोप्लेनर वेक्टर, ऐसे वेक्टर जो एक ही प्लेन पे एक्ट करते हैं उनको हम क्या बोलते हैं? कोप्लेनर। जैसे मेरी स्क्रीन है, एक प्लेन है ना, अब इस प्लेन में देखो एक वेक्टर ये है, एक वेक्टर ये है, एक वेक्टर ये है, सारे वेक्टर एक ही प्लेन में हैं, तो ये क्या कहलाएगा?
Yes.
कोप्लेनर। बट स्क्रीन को फोड़ते हुए एक बाहर वेक्टर मैंने निकाल दिया तो ये क्या हो जाएगा? नॉन कोप्लेनर। क्या हो जाएगा?
Non.
Non coplanar. क्लियर हुआ कि नहीं हुआ?
Sir एक सर ये लाइव होगा या लाइक होगा?
कहाँ ये ये लाइक है बेटा, लाइक के है ये, लाइक एंड अनलाइक, ठीक है ना, के था।
Yes sir.
चलो कोप्लेनर समझ में आ गया, एनी प्रॉब्लम?
Yes sir.
तो कोप्लेनर मैंने बता दिया। Localised vector, a vector whose initial point is fixed, जिसका इनिशियल पॉइंट फिक्स्ड हो उसको हम क्या बोलते हैं?
Look.
लोकलाइज्ड वेक्टर। इसका कोई ज्यादा यूज नहीं है। Non localised vector, free vector, vector whose initial point is not fixed is called non localised vector और अ फ्री वेक्टर, जिसका इनिशियल पॉइंट फिक्स ना हो। जैसे वो एक्सियल वेक्टर देखा था ना आपने, जिसका पता ना लता हो कि कहाँ से लगता है। पोजीशन वेक्टर मैंने अभी बताया कि एक ऐसा वेक्टर जो कि स्पेस में किसी पॉइंट की पोजीशन को एक्सप्रेस करता है, a vector that express the position of any point in space is called position vector.
Vector.
It is generally taken with respect to origin. Okay, yes, a vector representing the straight line distance and the direction of any point or object with respect to the origin is called position vector.
Yes sir.
अभी मैंने बताया था कि रेफरेंस एक्सिस के रिस्पेक्ट में या ओरिजिन के रिस्पेक्ट में किसी पॉइंट को लोकेट करने वाला, किसी पॉइंट की जगह बताने वाला वेक्टर जो होता है वो क्या कहलाता है? Position vector. It is represent by OP. This is called OP.
P.
समझ गया ना?
Yes sir.
ओपी का कुछ सिंपल नाम ले लिया जाता है स्मॉल are. क्या लिया जाता है?
Small r.
Small are. आई बात समझ में ना?
Yes sir.
कोई दिक्कत? चलिए अब बात करते हैं लॉज ऑफ वेक्टर में। बेटा लॉज ऑफ वेक्टर में सबसे पहला लॉ है ट्रायंगल लॉ। समझ गए ना?
Yes.
हम एडिशन पढ़ने वाले हैं वेक्टर में। अब एडिशन में हमारा सबसे पहला लॉ है कौन सा law? Triangle law.
Triangle.
Triangle law क्या कहता है बेटा? वेक्टर को जोड़ने का ट्रायंगल लॉ कहता है कि अगर दो वेक्टर दो vectors, this is vector A and this is vector B. अगर दो वेक्टर किसी ट्रायंगल की लगातार साइड को दिखाते हैं, समझ गए ना, दो वेक्टर किसी ट्रायंगल की लगातार साइड को दिखाते हैं, तो बेटा ये वेक्टर का सबसे बड़ा गुण क्या होता है, इसको शिफ्ट कर सकते हो।
Yes sir.
क्या कर सकते हो? शिफ्ट, पैरेलल। बोलो हाँ है ना।
Yes sir.
जैसे मैंने ये घूंसा दिखाया तो मैंने घूंसे की एक्शन लाइन जिंदगी भर यही चलेगी, तो मैं लगे ना लगे अलग बात है, हाँ है ना, but मेरे वेक्टर की डायरेक्शन तो यही है, तो वेक्टर को शिफ्ट कर सकते हो।
Yes yes
तो बेटा इसको शिफ्ट करके इसके पास में ले आओ, तो ये वेक्टर ए है कि नहीं है बोलो, और इससे जोड़ दिया इसका टेल, तो ये हो गया वेक्टर B.
yes B
ये no. So definition, if two vector representing successive side of a triangle, successive side of a triangle, triangle की लगातार दो साइड को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं देख लो।
triangle
तो तीसरी जो साइड होगी, <coughs> तीसरी जो साइड होगी वो इन दोनों का क्या होगी, रिजल्ट। इन दोनों का क्या होगी, रिजल्ट, यानी कि सम, रिजल्ट यानी कि इन दोनों का कंबाइंड इफेक्ट।
sum
मतलब एक घूंसा किसी ऑब्जेक्ट पर यूँ लगा और एक घूंसा किसी ऑब्जेक्ट पर यूँ लगा, तो जो घूंसे का जो कंबाइंड इफेक्ट होगा वो इतना होगा।
yes
यस और नो। वेक्टर का लेंथ क्या शो करता है, उसके मैग्नीट्यूड को। किसको शो करता है?
magnitude
तो इस वेक्टर का मैग्नीट्यूड है, यहाँ से यहाँ तक का मैग्नीट्यूड है मॉड ए। क्या है? मॉड ए। यहाँ से लेकर के यहाँ तक का मैग्नीट्यूड है मॉड बी।
B
तो ये जो मैग्नीट्यूड होगा ये रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड होगा, this is mod R, this is mod R.
R yes
ये सो नो, तो ये मॉड आर होगा। क्लियर? अब ये मॉड आर कितना निकलता है बेटा, ये जो आर का मॉड निकलता है, this is equal to under root A square plus B square plus two A B cos theta. ये ऐसे निकलता है। अभी मैं इसको बता दूँगा ये कैसे निकलता है, इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है, कैसे निकलता है इसको अपन बता देते हैं, समझ गए ना।
yes
चलिए फिलहाल लॉ पढ़ते हैं। तो फिर लॉ क्या है, if two vector acting at a point, two vector acting at a point represented in magnitude and direction by two sides of a triangle, two sides of a triangle taken in order, taken in one order मतलब लगातार, समझ गए ना।
triangle yes
Then the resultant is represented by the third side of the triangle taken is opposite order, taken in opposite order. Opposite order का मतलब देखो बेटा ये ऐसा भाग रहा है, बोलो हाँ, ये ऐसा भाग रहा है ऊपर की तरफ, बोलो हाँ।
yes sir
अब क्लोजिंग ऑर्डर कैसा होता है, यूँ है, ये ऐसा गया, ये ऐसा गया, तो ऐसा आना था, बट अपोजिट ऑर्डर में चलेगा, मतलब यूँ चलेगा, समझ में आया ना, अपोजिट ऑर्डर में।
yes sir yes sir
क्लियर हो गया?
yes sir
क्लियर है? सो ये वेक्टर ए का मैग्नीट्यूड ए है, वेक्टर बी का मैग्नीट्यूड बी है, तो इसका रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड कितना होगा, R, and this R is given by under root A square plus B square plus two A B cos theta. Theta क्या है, दोनों वेक्टर के बीच का एंगल है, दोनों वेक्टर के बीच का एंगल है।
angle
तो वेक्टर ए कहाँ है, ये है, वेक्टर बी कहाँ है, ये है, ये सुनो।
yes yes sir
तो वेक्टर ए और वेक्टर बी के बीच का एंगल, तो बेटा वेक्टर ए की एक्चुअल डायरेक्शन कहाँ है, बाहर है ना, तो एंगल कैसे निकलेगा, यही तो निकलेगा।
yes sir yes sir
सो ये देखो थीटा बैठा हुआ है, क्या बैठा हुआ है ये, थीटा।
theta yes
क्लियर है?
सो इस तरीके से ये रिजल्टेंट निकलता है। अभी मैं इसका डेरिवेशन आपको करा दूँगा कि ये रिजल्टेंट कैसे निकलता है, समझ गए ना।
Yes sir.
And this beta is the angle, ये क्या क्या है, डायरेक्शन है, रिजल्टेंट का डायरेक्शन, रिजल्टेंट का Direction की जो फाइनल आपका रिजल्ट आया है वो कितने डायरेक्शन में होगा, उसकी डायरेक्शन कितनी है, बीटा एंगल, कितना है, Beta angle.
Direction. Angle.
<coughs> Okay, if the resultant vector r subtend an angle beta with the vector a, then tan beta is equal to b sin theta upon a plus b cos theta।
Yes sir.
बेटा ये दोनों रिजल्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ बीटा एंगल निकालने का तरीका क्या होता है, tan beta is equals to magnitude of b sin theta upon a plus b cos theta, ठीक है ना।
Theta. Yes sir.
चलिए तो इसको हम नेक्स्ट क्लास में ज़रूर इसका आपको मैग्नीट्यूड निकलवा देंगे, यानी टुमारो कल की जो क्लास होगी उसमें इसका मैं मैग्नीट्यूड निकलवा दूँगा, that is very important, समझ गए ना।
Yes. Yes sir.
जितने भी वेक्टर लड़ेंगे सबका रिजल्टेंट निकालने के लिए ये फॉर्मूला काम में आएगा, ठीक है बेटा।
Yes.
Now parallelogram law of vector, parallelogram law में वही है जैसे अभी आपने ट्रायंगल लॉ में देखा था कि वेक्टर एक के बाद एक थे, यस और नो।
Yes sir.
अब एक काम करो, इस वेक्टर को शिफ्ट करके यहाँ ले आओ, इसके पास पुंछ पे, ये, ये पहले ये आगे था ना, इसको पीछे करके ले जाओ, या एक काम करो इसको इसके आगे लगा दो, तो ये ऐसा बैठा है, बोलो हाँ, ये वेक्टर बी है कि नहीं है, This is vector B, और ए को आगे लगा दो, ये लगा दे ए को आगे, बोले सुनो, ये ए बन गया, ये बी बन गया, ये सुनो।
Yes sir. Yes sir. Yes sir. Yes sir.
अब बी के इन दोनों का रिजल्टेंट चाहिए, तो बी के पैरेलल एक कंस्ट्रक्शन करो, दिस इज वेक्टर बी, बोलो हाँ।
Yes sir.
ए के पैरेलल एक कंस्ट्रक्शन करो, वेक्टर ए, क्लियर हुआ।
Yes sir.
तो ये बी है और ये बी है, ये ए है, ये ए है, दोनों क्या होंगे, बराबर होंगे कि नहीं होंगे, Parallelogram बन गया, ये सुनो।
Yes sir. Yes sir.
अब पैरेललोग्राम बन गया है तो इसके डायगोनल से जो वेक्टर जाएगा वो क्या होगा, रिजल्ट होगा, होगा कि नहीं होगा।
Resultant. Yes sir.
और वैसे भी देख लो यार, अभी यही तो करा था, ये वेक्टर ए था कि नहीं था, हाँ या ना, बी को शिफ्ट करके यहाँ पर ले गए थे कि नहीं ले गए थे, तो ये ट्रायंगल लॉ ही तो बन गया था, हाँ या ना।
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
तो एक तरीके से पैरेललोग्राम भी तो सपोर्ट ही कर रहा है ट्रायंगल लॉ का।
Yes.
तो ये वेक्टर ए है, ये वेक्टर बी है, तो ये क्या हो गया, vector A plus B, this is called vector R, this is called vector R.
B. R.
तो इसकी जो लेंथ निकलेगी वो क्या होगी, आर का मैग्नीट्यूड, Are का मैग्नीट्यूड, यस और नो।
Yes sir. Magnitude. Yes.
और ये जो एंगल निकलेगा वो क्या होगा, इसका डायरेक्शन, हाँ या ना।
Yes.
सो वही आर का मैग्नीट्यूड कितना निकलता है, under root A square plus B square plus two A B cos theta.
Theta.
समझ में आया?
Yes sir.
थोड़ा सा डेफिनेशन बदल जाएगी, क्या है देखिए, if two vector acting at a point are represented in magnitude by the m direction by the two adjacent side of a parallelogram draw from a point, then their resultant is represented by magnitude and direction by the diagonal of the पैरेललोग्राम। तो जो रिजल्टेंट होगा वो डायगोनल ऑफ द पैरेललोग्राम से एक्सप्रेस होगा, draw from the same point, मतलब उसी पॉइंट से ड्रॉ किया होगा। क्लियर हो? बट एक बात याद रखना कि यहाँ पर वेक्टर ए है, बी है, तुमने इसको आगे शिफ्ट कर लिया था, कर लिया था, तो ये जो थीटा बन गया था यहाँ बन जाएगा।
Yes. Yes.
ये देखो ये बन रहा था थीटा, ये था, यही थीटा अंदर बनेगा, बनेगा, हाँ, और ये रिजल्टेंट है, क्या ये रिजल्टेंट है, तो इसका डायरेक्शन एंगल क्या बनेगा, बीटा, क्या बनेगा, बीटा।
Yes. Yes sir. Beta. Beta. Beta.
सेम फॉर्मूला रहेगा, if the resultant vector R subtend angle beta with a vector A, then tan beta is equal to B sine theta upon A plus B cos theta. आज के लिए याद करो, कल इसको हम करवाएँगे, ठीक है ना, कोई दिक्कत।
Yes sir. Yes.
अब है भैया पॉलीगन लॉ, कौन सा लॉ है, पॉलीगन लॉ।
Polygon law.
अगर कई सारे वेक्टर बैक टू बैक काम कर रहे हैं, एक के बाद एक, समझ गए ना, एक के बाद एक, ये देखो ये वेक्टर ए काम कर रहा है, ये वेक्टर बी काम कर रहा है, ये वेक्टर सी काम कर रहा है, ये वेक्टर डी काम कर रहा है, ये वेक्टर ई काम कर रहा है, तो सारे वेक्टर का जो रिजल्टेंट होगा वो पहले वाले वेक्टर का इनिशियल पॉइंट और लास्ट वाले वेक्टर के फाइनल पॉइंट को ज्वाइन करके बनेगा अपोजिट ऑर्डर में।
Yes.
कितने ऑर्डर में, उल्टे साइड में देख लो, ओ ई, यस और नो, क्लियर है ना।
Opposite order. Yes sir. Yes sir. Yes.
तो देख लो भाई साहब, O E vector is equal to O A plus A B, O, O A बोलो हाँ, फिर कितना ए बी, फिर कितना बी सी, फिर कितना सी डी, फिर कितना डी ई।
Yes sir. D E.
समझ में आ गया।
Yes sir.
तो अगर कई सारे वेक्टर्स, कई सारे फोर्सेस, कई सारी क्वांटिटीज, वेक्टर क्वांटिटी एक पॉलीगन में लग रही हैं, तो जो रिजल्टेंट होगा टोटल का सम, समझ गए ना, वो क्या होगा, पॉलीगन की फाइनल वाली साइड होगी जो इनिशियल पॉइंट और फाइनल पॉइंट को ज्वाइन करेगी।
Yes sir. Yes. Yes sir.
समझ में आ गया। So it state that if a number of vector acting along an acting on a particle are taken represented in magnitude and direction by the various side of an open polygon.
Yes sir.
Open polygon. अच्छा ओपन क्यों? क्योंकि देखो ये ओ ए काम किया, दिस इज ओ ए, हाँ है ना, this is A B, this is B C, बोलो हाँ, दिस इज सी डी, बोलो हाँ, एंड दिस इज डी ई, हाँ है ना।
Yes sir. Yes sir. Yes sir. Yes sir.
ये फोर्स ऐसा लगा, ये ऐसा लगा, ये ऐसा लगा, ये ऐसा लगा, ये ऐसा लगा, हाँ है ना।
Yes.
ओपन पॉलीगन बन गया, बन गया कि नहीं बना?
Yes sir.
तो जो रिजल्ट होगा ये, ठीक है, then the, uh, taken polygon taken in same order, then resultant vector, then resultant vector कुछ भी लिख दिया, then resultant vector is represented in magnitude and direction by the closing side, by closing side.
Yes sir. Side.
So what is resultant? OE vector. बोलो रिजल्टेंट वेक्टर क्या है?
O E vector क्या है? O E vector. Closing side of the polygon taken in opposite order, taken in, भाई क्लोजिंग ऑर्डर में नहीं लिया, उल्टा ऑर्डर लिया है, समझ गए ना।
Opposite order.
In fact polygon law of vectors is the outcome of triangle law of vector. हाँ ये ठीक है, मतलब ये देखो इन दोनों को जोड़ोगे तो ये निकलेगा, फिर इन दोनों को जोड़ोगे तो ये निकलेगा, मतलब ट्रायंगल लॉ को कई बार जोड़ते जाओगे तो क्या बन जाएगा?
Yes sir.
पॉलीगन लॉ। क्या बन जाएगा?
Polygon.
पॉलीगन लॉ। समझ में आ गया, कोई दिक्कत?
Yes sir.
अब चलिए वेक्टर एडिशन की कुछ प्रॉपर्टी पर लेते हैं। Number one, vector addition commutative होता है, मतलब A plus B vector equal to B plus A vector. बेटा बोल्ड वेक्टर, बोल्ड लेटर माने वेक्टर, बोल्ड लेटर माने वेक्टर।
Yes.
जब डार्क हो इसका मतलब वेक्टर है, और जब लाइट हो इसका मतलब मैग्नीट्यूड है।
Yes.
मैं तो कहूँगा भैया काय को पंगा लेना, सीधे वेक्टर लगाओ ना यार, जब पढ़ रखा है। A vector plus B vector बराबर B vector plus A vector, बोलो हाँ।
Yes sir.
तीसरा, वेक्टर एडिशन इज एसोसिएटिव, मतलब एक को अलग रख करके दो को जोड़ो इक्वल टू एक को, दो को अलग रख के एक को जोड़ दो, समझ गए?
Yes sir.
तो A plus B plus C equal to B plus C plus A equal to C plus A plus B, बोलो yes.
Yes.
Vector addition is distributive, vector addition is distributive. किसी कांस्टेंट के लिए m टाइम्स कोई constant m equal to A plus B equal to M A plus M B, you can say k times of vector A plus vector B equal to K A vector plus K B vector.
M B.
समझ में आ गया, कोई दिक्कत?
Yes sir. No sir.
हाँ हाँ। Rotation of a vector, if a vector is rotated through an angle theta, through an angle theta, अगर किसी वेक्टर को थीटा एंगल से घुमा दिए हो, ये देखो ये वेक्टर है, बोलो हाँ, इसको तुम थीटा से घुमा दोगे, ये, ये बन गया, बोलो हाँ, तो ये वेक्टर और ये वेक्टर सेम रहेगा कि अलग-अलग रहेगा?
Theta. Yes sir. Same रहेगा।
कैसी बात करते हो यार, दिल्ली जा रहे थे तुमको घुमा दिया तो मुंबई भाग जाओगे, डायरेक्शन नहीं बदल गई?
Yes sir.
बोलो हाँ, डायरेक्शन चेंज हो गई ना।
Yes sir.
अरे ये वेक्टर था, इसको अगर थी-, थीटा से रोटेट कर दिया तो अलग वेक्टर होगा, क्या हो जाएगा?
अलग।
अलग वेक्टर, उसका नाम चेंज हो जाएगा बेटा, उसकी वैल्यू बदल जाएगी, समझ गए?
Yes sir.
हाँ, अगर 360 डिग्री से घुमा के ले आओगे तो वहीं आ गया। तो क्या लिखा है? Which is not an integral multiple of 2 pi. 2 pi मतलब कितना? 360 का मल्टीपल, 2 पाई मतलब एक चक्कर, तो vector will changes, vector will changes.
Change.
अगर 360 को छोड़ करके घुमा रहे हो तो वेक्टर क्या है? चेंज हो जाएगा। क्लियर बन जाएगा।
Yes sir.
तीसरा, if the frame of reference is rotated or translated, the given vector does not change, the component of the vector however may change. सुनो, अगर फ्रेम ऑफ रेफरेंस को रोटेट कर दिया जाए, ये आपका एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, बोलो हाँ,
Yes sir.
आपने इस वेक्टर को ये ले गए, बोलो हाँ।
Yes sir.
ये पूरा का पूरा आपने एक्सेस 45 डिग्री से चेंज कर दिया, घुमा दिया, मतलब एक्स को भी उठा दिया यहाँ और वाई को भी उठा दिया यहाँ, बोलो हाँ।
Yes sir.
तब ये वेक्टर भी तो थोड़ा सा उठ के ऊपर आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा?
Yes sir.
तो अगर पूरे के पूरे सिस्टम को चेंज कर रहे हो तब वेक्टर बदलेगा नहीं, तब वैसे का वैसे ही रहेगा।
नहीं। Yes sir.
समझ गए? क्लियर हो गया नहीं हुआ?
Yes sir.
तब कंप्लीट वेक्टर कभी बदलेगा नहीं। अगर फ्रेम ऑफ रेफरेंस को ही आपने रोटेट कर दिया है, है ना, या कहीं खसका करके ले गए हो एक्सेस को, तब वेक्टर में चेंजेस नहीं आएँगे।
Yes sir.
आई बात समझ में कि नहीं आया?
Yes sir.
Done, clear?
Yes sir.
कुछ पूछो, डाउट है तो।
सही वाला एक और बार बताएँ।
हाँ देखो एक बार फिर से बता देते हैं भाई। देखिए इसका कहना क्या है, जैसे कि ये आपके पास में सिस्टम है, ये एक्स एक्सेस है और ये वाई एक्सेस है, ये लेंथ इतनी है, बोलो हाँ।
Bye. Yes sir.
ये एक वेक्टर है, मान लो इसकी लेंथ है दस मीटर, कितनी लेंथ है? दस मीटर। अब आपने क्या करा, मैं लैपटॉप को पूरा उठा करके यूँ कर दूँ और ऐसे कर दूँ, लो लैपटॉप की स्क्रीन ऐसे हो गई, यस और नो। अब ये जो दस मीटर होगा इसके अकॉर्डिंगली खसक करके यहाँ आ जाएगा ना भाई, नए वाले एक्सेस ये बन गए, हाँ या ना।
Yes sir. Yes sir.
तो बताओ क्या इसमें कोई चेंज आएगा?
No sir.
नहीं आएगा। समझ गए ना, इसमें कोई चेंज नहीं आएगा।
Yes sir.
तो रेफरेंस पॉइंट को चेंज करने से या फ्रेम ऑफ रेफरेंस को रोटेट करने से, जिस रेफरेंस में आप हो, जिस व्यवस्था में आप हो, उसको पूरा रोटेट कर दूँ तो उससे वेक्टर में कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा।
नहीं पड़ेगा।
आई बस समझ में?
Yes sir.
ठीक है। अब बच्चों कल मैं कराऊँगा आपको ये वाला फॉर्मूला, बहुत इंपॉर्टेंट है, A square plus B square plus two A B cos theta.
Yes sir.
फिर मैं कल समझाऊँगा बोर्ड पर आपको रेजोल्यूशन ऑफ वेक्टर, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। डायरेक्शन कोसाइन पढ़ाऊंगा, वेक्टर का सब्ट्रैक्शन पढ़ाऊंगा, कल डॉट प्रोडक्ट पढ़ाऊंगा, क्रॉस प्रोडक्ट पढ़ाऊंगा, समझ गए ना?
Yes sir.
क्रॉस प्रोडक्ट मतलब कि वेक्टर प्रोडक्ट, और यूनिट वेक्टर का वेक्टर प्रोडक्ट कराऊंगा, A cross B, B cross A, पूरा का पूरा कल मैं कल करा दूंगा। तो कल अपना वेक्टर खत्म हो जाएगा, कल वेक्टर अपना खत्म हो जाएगा, और साथ ही साथ कल मैं प्रोजेक्टाइल मोशन भी स्टार्ट करा दूंगा, यानी कि टू डायमेंशन मोशन, यानी कि प्रोजेक्टाइल मोशन कल अपना स्टार्ट हो जाएगा।
Yes
ठीक है, तो आज जितना मैंने पढ़ाया है इसको अच्छे से कर लीजिएगा, ठीक है ना, क्योंकि कल की जो क्लास होगी बेटा वो इसी पर बेसिस होगी पूरी की पूरी, ठीक है ना।
yes sir.
कल मैं आपको रेजोल्यूशन कराऊंगा और ये वाला फॉर्मूला पहले डिराइव कराऊंगा कि किस तरीके से ये फॉर्मूला बनता है।
Yes sir.
ओके डन, ठीक है। तो कल ये पूरी शीट आप फिर से कोशिश करके लाइएगा, थोड़ा पढ़ करके आइएगा, है ना, तो आराम रहेगा।
Yes.
ओके डन, थैंक यू बच्चों, आज के लिए इतना ही।